Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा से यूनिक सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। तो चलिए देखते हैं इसे फ्रेंड्स कैसे बनाते हैं। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा रेफरेंस दे देती हूँ कि इस डिज़ाइन को कैसे बनाया गया है। यहाँ पे फ्रेंड्स हमने क्या करना होता है, देखिए एक फली हमारी इधर से चल रही है और एक फली हमारी इधर से चल रही है, एक फली हमारी ऐसे चल रही है। इस तरह से ये फलियाँ हमारे आगे को चलती रहती हैं। फ्रेंड्स इधर से जैसे इधर से हमारी एक फली चली है, यहाँ पे पांच फंदे हो जाएंगे तो यहाँ हमारी फली का एंड हो जाएगा। फिर जब हम सीधी साइड में आएंगे तो यहाँ से हमारी फली फिर से स्टार्ट हो जाएगी। ऐसे इधर से भी है, यहाँ से हमारी फली स्टार्ट हुई है, यहाँ तक आते आते यहाँ जब पांच फंदे रह जाते हैं तो यहाँ हमारी फली का एंड हो जाता है और यहाँ से हमारी फली फिर से स्टार्ट हो जाती है। ऐसे ही हमारा आगे डिज़ाइन बढ़ता रहता है। फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन को बनाना। फ्रेंड्स इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें थर्टीन के मल्टीपल यानी तेरह के मल्टीपल में फंदे लेकर के दो फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं। यहाँ पे मैंने तेरह के मल्टीपल छब्बीस और प्लस दो एज के लिए लिए हैं, तो यहाँ ट्वेंटी एट फंदे लिए हुए हैं। ये डिज़ाइन हमारा बारह लाइनों का है, जिसमें बैक साइड की सारी रो हमारी उल्टी आएंगी। डिज़ाइन हमारा सीधी तरफ से शुरू होगा, डिज़ाइन की फर्स्ट रो सीधी साइड। अब यहाँ पे फ्रेंड्स बहुत ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले एज के फंदे को आप सीधा बुन लीजिए, उतार लीजिए। यहाँ मैं बुन लेती हूँ। अब यहाँ से हमारे डिज़ाइन के फंदे शुरू हो रहे हैं। तेरह फंदों में हमने डिज़ाइन बनाना है। सबसे पहले एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। यहाँ से हमारे डिज़ाइन के फंदे शुरू हो रहे हैं। एक फंदा हमने सीधा बुन लिया है। धागे को अपनी तरफ करेंगे। उसके बाद दो फंदों का हम एक करेंगे। और फ्रेंड्स ध्यान से देखिएगा कैसे कर रहे हैं फंदे को। सीधे फंदे को ऐसे उतारा, जैसे सीधा फंदा बुनते हैं ऐसे उतार लेंगे। वापस से लेफ्ट हैंड के नीडल पे लेंगे और बैक लूप से दोनों फंदों को दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। यहाँ पे हमारी जाली बन गई और एक फंदा बढ़ गया है। अब आगे हमने क्या करना है, चार फंदे सीधे बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार। उसके बाद दो फंदों को हमने एक साथ सीधा बुनना है। अब हम ऐसे बुनेंगे, जैसे सीधे फंदे को डालते हैं सिलाई में, सीधे फंदे में डालते हैं, ऐसे दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। उसके बाद तीन फंदे हमने सीधे बुनने हैं। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ तक हमारे तेरह फंदों में डिज़ाइन बन गया है। देख लीजिए, पहला एच का फंदा छोड़ दीजिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। यहाँ पे तेरह फंदों में हमने डिज़ाइन बनाया है। अब डिज़ाइन हम फिर से रिपीट कर रहे हैं। फ्रेंड्स देखिएगा, पहले फंदे को हमने सीधा बुना है। एक फंदा हमने सीधा बुन लिया है। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे। अब ये दो फंदों का एक करना है, ऐसे लेंगे। फ्रेंड उतारने का तरीका ध्यान से देखिएगा कैसे कर रहे हैं हम। फिर वापस से लेफ़्ट हैंड के निडल पे लेंगे। अब दोनों फंदों को एक साथ हम बैक लूप से सीधा बुन लेंगे। इससे क्या होता है कि हमारी ये फली है ना सीधी बनती है, जो चेन है हमारी सीधी हो जाती है। अब चार फंदे हम सीधे बुनेंगे। उसके बाद दो फंदों को एक साथ हम सीधा बुनेंगे। ये दो फंदे हैं, उनको हम दो का एक करेंगे ऐसे सीधा बुनते हुए। फिर तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, दो, तीन। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे। अब यहाँ पे हमने जाली बनानी है। फ्रेंड, स्टार्टिंग में, डिज़ाइन के स्टार्टिंग में भी हमने जाली बनानी होती है और लास्ट में भी जाली बनानी होती है। अब लास्ट के एज के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। डिज़ाइन इस तरह डिज़ाइन के फ़र्स्ट रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। फ्रेंड्स, बैक साइड की जितनी भी रो आएँगी सारी हमने उल्टी बुननी है। सेकंड रो को उल्टा बुन के हमने कंप्लीट कर लिया है। अब आते हैं थर्ड रो फ्रंट साइड में। अब यहाँ ध्यान से देखिए कैसे करना है। सबसे पहले एज के फंदे को तो हम सीधा बुन लेंगे। उसके बाद एक फंदा हमने हर बार शुरू का सीधा बुनना होता है, डिज़ाइन का फंदा सीधा बुनना होता है और धागे को अपनी तरफ़ करेंगे। अब यहाँ पे हमने क्या करना है, ये हमारी चेन शुरू हो गई यहाँ से। अब बीच में एक फंदा जो जाली वाला था इसको हम सीधा बुन लेंगे। इसको हमने सीधा बुन लिया है। अब हम ये हमारा चेन वाला फंदा जा रहा है, इसको और उसके पीछे वाले फंदे को दोनों को ऐसे उतारेंगे सीधे फंदे की तरह, वापस से लेफ़्ट हैंड की नीडल पे लेंगे। अब ये दोनों फंदों को एक साथ हम सीधा बुन लेंगे। इससे देख सकते हैं कि हमारी चेन सीधी हो रही है बिल्कुल। अब हमने क्या करना है, बीच में दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, क्योंकि इधर से भी हमारी एक चेन शुरू हो चुकी है, ये वाली चेन। तो हमने क्या करना, दो फंदे सीधे बुन लिया। अब इस चेन को और इसके आगे वाले फंदे को दोनों को एक साथ हम दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। अब हम चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, और ये जाली वाला फंदा दिख रहा है, ये चार। चार फंदे हमने सीधे बुन लिए हैं। ये हमारा डिजाइन का फंदा है, ये वाला। धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। इससे एक डिज़ाइन बनके हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इसी डिज़ाइन को दोबारा रिपीट कर रहे हैं हम। देखिए यहाँ से फिर से शुरू कर रहे हैं। एक फंदा पहले हमने सीधा बुनना है, धागे को अपनी तरफ करेंगे। जाली वाला फंदा था, धागा अपनी तरफ करके अब एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। हमारे इस तरह लगातार हमारे बीच में फंदे बढ़ते रहेंगे। अब ये चेन वाला फंदा आ गया है, इस फंदे को और उसके पीछे वाले फंदे को दोनों को ऐसे हमने लेना है। वापस से लेफ्ट हैंड के नीडल पे लेंगे और दोनों फंदों को बैक लूप से सीधा बुन लेंगे, दो का एक कर देंगे। अब बीच में हमने दो फंदे सीधे बुनने हैं। अब इधर से भी हमारी चेन शुरू हो गई है, ये हमारी चेन शुरू हो चुकी है। अब दिख रहा होगा ये वाली चेन है, इधर से शुरू हो चुकी है। इस वाली चेन वाले फंदे को और आगे वाले फंदे को दोनों को हमने एक साथ दो का एक कर देना है सीधा बुनते हुए। अब लास्ट में चार फंदे हम सीधे बुन लेंगे। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और फंदा बढ़ा देंगे। लास्ट वाले एज के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। बैक साइड की पूरी रो हमने उल्टी बुननी है। इस तरह फोर्थ रो को हमने उल्टा बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब आते हैं सीधी साइड में डिज़ाइन की फिफ्थ रो। एज के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ से हमारा डिज़ाइन का फंदा शुरू हो रहा है। एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे, उसके बाद धागे को अपनी तरफ करेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं ये हमारी चेन जा रही है, बीच में दो फंदे आ गए हैं, तो अब दो फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। अब ये चेन जा रही है, चेन वाले फंदे को और पीछे वाले फंदे को दोनों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से हम बैक लूप से दोनों फंदों को एक साथ हम सीधा बुन लेंगे। अब फ्रेंड्स देखिएगा क्या करना है हमने। ये हमारी चेन जा रही है, अब बीच में कोई फंदा नहीं है। जब दो का एक करेंगे हम तो बीच में कोई फंदा नहीं है हमारा, तो हमने दोनों फंदों को हम एक साथ सीधा बुन लेना है। ये दो फंदे हमने बुन लिए हैं, तीन चार पाँच, दो का एक करने के बाद पांच फंदे हमने सीधे बुन लिए हैं। धागे को अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ तक हमारा एक डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो गया है। अब डिज़ाइन को हम फिर से शुरू कर रहे हैं। पहले एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक दो। उसके बाद ये चेन जा रही है, चेन वाले फंदे को ऐसे लेंगे, सीधे फंदे की तरह उतारेंगे और दूसरे फंदे को भी सीधे फंदे की तरह उतारेंगे। दोनों फंदों को लेफ्ट हैंड के नीडल पे लेंगे और बैक लूप से सीधा बुन लेंगे, दो का एक कर देंगे। इससे आप देख सकते हैं, अब इधर भी एक हमारी चेन जा रही है। अब हमने दो का एक करना है तो इस वाले फंदे को और इस वाले फंदे को दोनों को एक साथ हम दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। लास्ट में पांच फंदे हैं, इनको हम सीधा बुन लेंगे। तीन, चार, पाँच, पांच फंदे हमने बुन लिए हैं। अब धागे को अपनी तरफ करके यहाँ पे हमने जाली डालनी है और एक फंदा भी बढ़ाना होता है हमको। धागा अपनी तरफ करके एक फंदा सीधा बुन लिया है। अब एच के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। इस तरह डिज़ाइन की फिफ्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब इस तरह डिज़ाइन की सिक्स रो बन के हमने कंप्लीट कर ली है, जो कि हमने पूरी उल्टी उल्टी बुनी थी। अब आते हैं सीधी साइड में डिज़ाइन की सेवन्थ रो। पहले एच के फंदे को तो हम सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ से हमारे डिज़ाइन के फंदे फिर से शुरू हो रहे हैं। एक फंदा हम पहले सीधा बुनेंगे, ये हमने हर बार बुनना है। सीधा बुनने के बाद धागे को अपनी तरफ लाना है, क्योंकि यहाँ हमने जाली बनानी होती है। अब फ्रेंड्स देखिएगा, ये हमारी चेन जा रही है, बीच में तीन फंदे आ गए हैं। तीन फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। बीच में फंदे हमारे लगातार बढ़ते जा रहे हैं। अब ये चेन वाला फंदा है, इसको सीधे फंदे की तरह ऐसे लेंगे और पीछे वाले फंदे को भी हम सीधे फंदे की तरह लेंगे। उसके बाद दोनों फंदों को हम, अब देखिए यहाँ पे दोनों चेनें हमारी मिल गई हैं, एक ये वाली चेन और ये वाली चेन। दोनों फंदों को ऐसे लेंगे, वापस से लेफ्ट हैंड के निडल पे डालेंगे और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। यहाँ पे हमारे पांच फंदे हो गए थे, तो यहाँ हमारी इस वाली चेन का एंड हो गया है। अब यहाँ से हमारी ये वाली चेन शुरू हो जाएगी। फ्रेंड्स देखिएगा, यहाँ हमने दो का एक कर दिया था, दोनों चेन हमारी यहाँ पे मिल गई हैं। उसके बाद हमने चार फंदे सीधे बुन लिए हैं। अब हमने क्या करना है, अब ये वाली चेन का यहाँ एंड हो गया है, तो अब यहाँ से हम नई चेन शुरू करेंगे। इसको पहले हम ढीला कर लेते हैं फंदों को, दो का एक करेंगे सीधा बुनते हुए। अब यहाँ से हमारी एक नई चेन शुरू हो जा रही है, क्योंकि इसका एंड यहाँ पे हो चुका है। यहाँ पे नई चेन शुरू हो गई है, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये लास्ट का फंदा है, उससे पहले हमें एक जाली बनानी होती है। यहाँ पे हमने जाली बना ली है। यहाँ पे हमारा एक डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ से फिर से शुरू कर रहे हैं डिज़ाइन को। एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे, बीच में तीन फंदे हैं, इनको हम सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन। उसके बाद ये वाली चेन है, ये वाली चेन है। अब दोनों चेन यहाँ पे मिल जाएंगी। ऐसे सीधे फंदे की तरह ऐसे लेंगे और ऐसे लेंगे, वापस से लेफ्ट हैंड के निडल पे लेंगे और दोनों फंदों को एक साथ हम बैक लूप से सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ पे ये वाली जो चेन नीचे से चल रही थी, इसका एंड यहाँ हो चुका है। अब यहाँ पे हमने चार फंदे सीधे बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार। चार फंदे हमने सीधे बुन लिए हैं। अब ये दो फंदे हैं, दोनों फंदों पे अब यहाँ से हमारी नई चेन शुरू होगी। दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे। लास्ट वाले फंदा है, इससे पहले हमने एक जाली डालनी होती है और फंदा बढ़ाना होता है। लास्ट के एच के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। इस तरह डिज़ाइन की सेवन्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। इस तरह एट्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई, जो कि हमने उल्टी उल्टी बुनी थी। अब आते हैं डिज़ाइन के नाइन्थ रो सीधी साइड। डिज़ाइन की नाइन्थ रो है। पहले फंदे को तो हम सीधा बुन लेंगे, एच का फंदा है। अब यहाँ से हमारा डिज़ाइन का फंदा शुरू हो रहा है। एक फंदा सीधा बुनेंगे। सीधा बुनने के बाद धागे को अपनी तरफ़ करना है। अब ये चेन दिखाई दे रही है आपको, ये चेन है। चेन के बीच में अब चार फंदे हो गए हैं। चारों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। अब ये चेन दिखाई दे रही है, चेन वाला फंदे को ऐसे उतारेंगे सीधे फंदे की तरह और उसके पीछे वाले फंदे को भी हम ऐसे लेंगे। दोनों फंदों को एक साथ हम दो का एक कर देंगे बैक लूप से सीधा बुनते हुए। अब बीच में हमने दो फंदे सीधे बुनने हैं, एक, दो। दो फंदे हमने सीधे बुन लिए हैं। अब इधर से देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी चेन शुरू हो गई है, ये वाली चेन हमारी शुरू हो गई है और उसके आगे वाले फंदे को दोनों को एक साथ हम इस तरह से जैसे सीधा फंदा बुनते हैं ऐसे लेंगे, दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। उसके बाद एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। अब इस तरह चेन के यहाँ पे भी अब फंदे हमारे बढ़ते जाएँगे। अब ये लास्ट का फंदा है, धागे को अपनी तरफ करके यहाँ पे हमने जाली डालनी है और एक फंदा बढ़ाना है। इस तरह एक डिज़ाइन बन के हमारा कंप्लीट हो गया है। अब फिर से शुरू कर रहे हैं डिज़ाइन को, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब बीच में चार फंदे हमने सीधे बुनने हैं, एक, दो, तीन, चार। अभी हमारी चेन आ रही है, चेन वाले फंदे को ऐसे लेंगे, दूसरे फंदे को भी लेंगे, दोनों फंदों को वापस से लेफ्ट हैंड के निडल पे लेंगे और बैक लूप से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी चेन चल रही है, ये वाली चेन है हमारी चेन, ये चेन वाला फंदा और उसके आगे वाला फंदा, दोनों को हमने दो का एक करना होता है, तो इसलिए बीच में दो फंदे बचे हैं, दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। एक, दो, दो फंदे हमने सीधे बुन लिए हैं। अब ये चेन है, चेन के आगे वाला फंदा, दोनों को एक साथ हम दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। एक फंदा बचा है, ये जाली वाला फंदा, इसको हम सीधा बुन लेंगे।
धागे को अपनी तरफ करके लास्ट वाला फंदा है, इसको हम जाली डालते हुए सीधा बुन लेंगे। लास्ट के एज के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। इस तरह डिज़ाइन की नाइन्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। फ्रेंड्स, इस तरह डिज़ाइन की टेंथ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है, जो कि पूरी हमने उल्टी उल्टी बुनी थी। अब आते हैं सीधी साइड में डिज़ाइन के एलेवेंथ रो। पहले फंदे को हम सीधा बुन लेंगे, हमारा एज का फंदा है। अब यहाँ से डिज़ाइन का फंदा है ये हमारा, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब फ्रेंड्स देखिए हमारी चेन जा रही है, बीच में पांच फंदे हैं, पांच फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फ्रेंड्स जब हमारे पास पांच फंदे हो जाते हैं तो हमारी इस वाली इस वाली चेन का एंड हो जाता है। अब ये पांच फंदे हमने बुन लिए हैं। अब चेन वाला फंदा और उसके पीछे वाला फंदा, दोनों फंदों को हम एक साथ ऐसे लेंगे और बैक लूप से सीधा बुन लेंगे। अब इधर से हमारी ये चेन आ रही है, इस चेन को और इस आगे वाले फंदे को, दोनों को एक साथ हम सीधा बुन लेंगे। अब बीच में हमारे यहाँ पे बीच में फंदे बढ़ते जाएंगे, पहले एक था अब दो हो गए हैं, दो फंदे हमने बुन लिए हैं। अब ये लास्ट का फंदा है, धागे को अपनी तरफ करके लास्ट वाले फंदे को हम जाली डालते हुए सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ पे एक डिज़ाइन बन के हमारा कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ फिर से डिज़ाइन को रिपीट करें दोबारा। पहला फंदा हमारा डिज़ाइन का है, इसको हम सीधा बुन लेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब बीच में पांच फंदे हैं, इनको हम सीधा बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब ये ये चेन वाला फंदा है और ये इसके पीछे वाला फंदा, दोनों फंदों को हम सीधे फंदे की तरह उतारेंगे ऐसे, वापस से लेफ्ट हैंड के नीडल पे लेंगे। इससे क्या होता है फ्रेंड्स, ये हमारी चेन बिल्कुल सीधी बनती हुई आती है। दोनों फंदों को एक साथ हम बैक लूप से सीधा बुन लेंगे। अब देखिए इधर से भी हमारी चेन आ रही है एक, ये चेन और उसके आगे वाला फंदा, दोनों को हमने ऐसे लेना है सीधे फंदे की तरह, दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। अब यहाँ पे दो फंदे बचे हैं, दो फंदों को हम सीधा बुन लेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे। ये लास्ट वाला डिज़ाइन का फंदा है, उससे पहले हमने एक जाली बनानी होती है और फंदा बढ़ाना होता है, सीधा बुन लेंगे। लास्ट वाले फंदे को, एज के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। इस तरह डिज़ाइन के एलेवेंथ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। इस तरह बैक साइड की ट्वेल्थ रो को मैंने उल्टा बुन के कंप्लीट कर लिया है। इस तरह बारह लाइनों में डिज़ाइन भी बन के हमारा कंप्लीट हो गया है। आगे आपने इन्हीं बारह लाइनों को बार बार दोहराते जाना है।
फ्रेंड्स, जब आप बारह लाइनों को बार बार दोहराते जाएँगे तो डिज़ाइन बनके कुछ इस तरह से नज़र आएगा। यहाँ पे मैंने डिज़ाइन को तीन बार रिपीट किया है। देख सकते हैं कि कितना सुंदर और कितना प्यारा लग रहा है। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप ladies cardigan, jacket, gents sweater कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं। बनने के बाद बहुत सुंदर नज़र आता है। फ्रेंड्स, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.